Hello everyone, welcome to Study Cloud. एक बात कहनी थी आपसे, आपके सहयोग और विश्वास के लिए बहुत धन्यवाद और आगे भी परस्पर सहयोग की अपेक्षा है। तो इस वीडियो में हम करेंगे मई के तीसरे हफ्ते के बेस्ट 75 क्वेश्चन। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं इम्पोर्टेंट डेज की, महत्वपूर्ण दिवस। वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे ये मनाया गया 20 मई को। वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे ये होता है 20 मई को। मेट्रोलॉजी का अर्थ होता है किसी भी चीज़ को मापना या उसका मेजरमेंट पता करना। और इस साल वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे का थीम था measurement for global trade, measurement for global trade. International tea day ये होता है 21 मई को। इंटरनेशनल टी डे ये होता है 21 मई को। और 21 मई को ही एंटी टेररिज्म डे भी मनाया जाता है। ये इसलिए मनाया जाता है 21 मई को चूँकि इसी दिन राजीव गांधी की हत्या हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। फिर है वर्ल्ड बी डे, ये मनाया जाता है 20 मई को। ये एंटोन जानसा के बर्थडे के दिन मनाया जाता है। इन्होंने ही बी कीपिंग को स्टार्ट किया था। और ये वर्ल्ड बी डे जो है ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, जो कि एक यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है, यूनाइटेड नेशन के ही अंडर काम करती है। फिर है इंटरनेशनल म्यूजियम डे, ये 18 मई को होता है और इस बार इसका थीम था museum for equality diversity and inclusion. इसका थीम था museum for equality diversity and inclusion, international museum day, ये 18 मई को मनाया जाता है। वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे या एचआईवी वैक्सीन अवेयरनेस डे, ये होता है 18 मई को, ये मनाया जाता है 18 मई को। इसको वर्ल्ड एड्स डे से कंफ्यूज नहीं करेंगे, वो होता है 1 दिसंबर को। World telecommunication and information society day ये 17 मई को होता है। World telecommunication and information society day ये 17 मई को होता है। और वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे ये भी 17 मई को होता है। इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट ये 16 मई को होता है। नेशनल डेंगू डे ये 16 मई को होता है। इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज ये 15 मई को होता है। और इस बार जो इसका थीम था इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज का, वो था families in development Copenhagen and Beijing plus twenty five. Families in development Copenhagen and Beijing plus twenty five. अब बात करते हैं ऑबिचुरीज की, वो इम्पोर्टेंट लोग जिनकी मृत्यु हो गई तीसरे हफ्ते में। रत्नाकर मटकारी, ये मराठी के लेखक थे, इनकी मृत्यु हो गई। ये मराठी लेखक थे रत्नाकर मटकारी, जिनकी मृत्यु हो गई। ईरान के लंबे समय तक रह चुके OPEC governor Hossein Kazempour Ardebili, इनकी भी डेथ हो गई। ये ओपेक गवर्नर बहुत दिनों तक रह चुके थे, हुसैन कजेमपोर अर्देवली, इनकी भी मृत्यु हो गई। ओपेक जो है वो पेट्रोलियम एक्सपोर्टर कंट्रीज का एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर ऑस्ट्रिया के वियना में है।
बॉब वॉटसन, ये बेसबॉल प्लेयर थे, इनकी भी डेथ हो गई। बॉब वॉटसन। साहित्य अकादमी विजेता मशहूर बंगाली लेखक देवेश रॉय, इनकी भी मृत्यु हो गई। देवेश रॉय। एक्टर साई गुंडेवार, इनकी भी मृत्यु हो गई। इनकी मृत्यु ब्रेन कैंसर के कारण हो गई। महज बयालीस साल की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई। इन्होंने पीके फ़िल्म में काम किया था, एक्टर साई गुंडेवार। पद्म भूषण विजेता प्रोफेसर अन्नी सुज्जमन, इनकी भी मृत्यु हो गई। प्रोफेसर अन्नी सुज्जमन, इनकी भी मृत्यु हो गई। अब लौटते हैं MCQs फॉर्मेट की तरफ़। अरुम्बवूर वुड कार्विंग यानी लकड़ी के द्वारा जो इस प्रकार की आकृतियाँ बनाई जाती हैं अरुम्बवूर में, इन्हें अभी अभी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग यानी कि भौगोलिक संकेतक का दर्जा दिया गया है। ये किस राज्य से संबंधित है? ये तमिलनाडु के पेरम्बलूर ज़िले में बनाई जाती हैं। तो हमारा उत्तर है तमिलनाडु। ये तमिलनाडु से संबंधित है। और पिछले साल ही तमिलनाडु के कंडागी साड़ी और डिंडीगुल ताला इन दोनों को भी जीआई टैग मिला था। और तमिलनाडु के तंजावुर एक जगह है जहाँ भगवान शिव का एक मंदिर है जिसे बृहदेश्वर मंदिर कहते हैं। यहाँ ऐसी नक्काशी की जाती है पत्थरों पे, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, जिसे नेट्टी वर्क कहते हैं। इसे भी अभी अभी जीआई टैग मिला है। और कुछ दिनों पहले ही सहराई खोबर पेंटिंग जो कि झारखंड की है और टेराकोटा जो कि गोरखपुर की है, इन्हें भी जीआई टैग मिला है। सहराई खोबर पेंटिंग झारखंड की और टेराकोटा गोरखपुर यूपी की। फिर बात करते हैं वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में इंडिया किस स्थान पे है। इंडिया है चौहत्तरवें स्थान पे। ये जो इंडेक्स है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश किया जाता है। इसमें वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में इस बात को बताया जाता है कि कौन सी कंट्री है जो पुराने ट्रेडिशनल सोर्स ऑफ एनर्जी जैसे कि कोयला, इन सबसे अब आगे जो है नई सोर्स ऑफ एनर्जी जैसे कि हाइड्रो पावर और सोलर पावर की तरफ आगे बढ़ रही है। तो इसमें नंबर वन कंट्री है स्वीडन और इंडिया का जो रैंक है वो है चौहत्तरवा। भारत चौहत्तरवें स्थान पे है। भारत की कौन सी राज्य ने होप पोर्टल लॉन्च किया है? HOPE means helping out people everywhere, helping out people everywhere. इसमें जो है बेरोजगारों को रोजगार दिलाने की मदद की जाएगी, बेरोजगारों को रोजगार दिलाने में मदद की जाएगी इस पोर्टल के माध्यम से। ये किया है उत्तराखंड ने, ये किया गया है उत्तराखंड सरकार के द्वारा और जहाँ के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत। और एक और बात ध्यान रखिए उत्तराखंड के विषय में, उत्तराखंड की जो नई समर कैपिटल है वो गैरसैंण बनी है, गैरसैंण। आईसीसीआर ने कौन सा गाना बनाया है जो भारत को कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में मजबूती प्रदान करेगा? ये गाना है United we fight, United we fight, जो लिखा गया है जो एल्वारेस के द्वारा। और कुछ दिनों पहले ही एचडीएफसी ने भी एक गाना लॉन्च किया था, हम हार नहीं मानेंगे, हम हार नहीं मानेंगे, जो कि प्रसून जोशी के द्वारा लिखा गया था और जिसमें संगीत ए आर रहमान के द्वारा दिया गया था, जो कि एचडीएफसी ने किया था, हम हार नहीं मानेंगे।
कौन से Bank ने भारत को एक बिलियन डॉलर का इमरजेंसी असिस्टेंस यानी कि आपातकालीन सहायता लोन दिया है, जो कि भारत को कोरोना वायरस से लड़ने में मदद करेगी? ये दिया गया है न्यू डेवलपमेंट Bank के द्वारा, जिसे हम ब्रिक्स Bank भी कहते हैं, और इसका हेडक्वार्टर चाइना के शंघाई में है और इसके प्रेसिडेंट हैं के वी कामत। ये दिया गया है न्यू डेवलपमेंट Bank के द्वारा। और ये भी ध्यान रखिए, वर्ल्ड Bank का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है, एशियन डेवलपमेंट Bank का हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank का हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है। अभी अभी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल किसे नियुक्त किया गया है? किस महिला को अभी अभी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? ये हैं भी विद्यावती। भी विद्यावती ये उन्नीस सौ इक्यानवे बैच की आईएएस है भी विद्यावती, जिन्हें अभी अभी एएसआई का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। कौन से इंस्टीट्यूशन ने स्पाइरुलिना ग्राउंड नट चिक्की बनाया है? इसमें वैसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे जो कि हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे। ये बनाया गया है सी एफ टी आर आई के द्वारा, जो कि मैसूर में है। सी एफ टी आर आई ये है central food technology research institute, जो कि मैसूर में है। कौन सा राज्य है जो eleventh hockey India senior men national championship 2021 को होस्ट करेगा, जो इसकी मेजबानी करेगा? ये राज्य है महाराष्ट्र, इसको होस्ट करेगा महाराष्ट्र। और एक और बात ध्यान रखिए कि जो सीनियर चैंपियनशिप है वो मेंस का महाराष्ट्र होस्ट करेगा, वीमेंस का यूपी होस्ट करेगा, और जो जूनियर और सब जूनियर चैंपियनशिप है वो मेंस का जो है हरियाणा होस्ट करेगा और वीमेंस का झारखंड होस्ट करेगा। हर्षवर्धन जो हमारे मिनिस्टर हैं हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के लिए, इन्होंने कोविड नाइन्टीन के टेस्टिंग के लिए एक टेस्टिंग मशीन देश को अभी अभी समर्पित किया है। इसका क्या नाम है? इसका नाम है कोबास 6800। इसका नाम है कोबास 6800। कौन से राज्य ने मातिर स्मृति स्कीम शुरू की है, जिसके तहत यहाँ की सरकार छः जिलों की पचास हजार एकड़ बंजर भूमि पर हॉर्टिकल्चर यानी बागवानी विकास और पाइसीकल्चर यानी कि मछली पालन करेगी? ये किया गया है वेस्ट बंगाल की सरकार के द्वारा। वेस्ट बंगाल की सरकार ने जो है मातृ स्मृति स्कीम लॉन्च की है और इसके तहत ये मछली पालन और बागवानी विकास करेगी उन पचास हजार एकड़ बंजर भूमि पे। यूरोप में पहला कोरोना वायरस फ्री कंट्री कौन बना है? यूरोप में पहला कोरोना वायरस फ्री कंट्री कौन बना है? ये बना है स्लोवेनिया। और भारत में जो है पहला कोरोना वायरस फ्री स्टेट बना है गोवा और यूनियन टेरिटरी बना है लद्दाख। केंद्र शासित प्रदेश में जो कि पहला कोरोना वायरस फ्री केंद्र शासित प्रदेश है वो है लद्दाख। और पूरी दुनिया में पहला कंट्री कौन सा है जो कि कोरोना वायरस फ्री बना है वो है न्यूजीलैंड। वो है न्यूजीलैंड। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने तटरक्षक बल यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड का कौन से जहाज को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कमीशन किया है, जो कि अभी अभी शुरू किया है? इस जहाज का नाम है ICGS Sachet, Indian coast guard ship Sachet. ये जो है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा ये बनाया गया है आईसीजीएस सचेत।
कौन सी Bank ने एक बिलियन डॉलर पास किया है भारत के accelerating India's COVID 19 social protection response programme के तहत? ये किया है वर्ल्ड Bank ने, जिसके प्रेसिडेंट हैं डेविड मैल्पस, जो अमेरिका के हैं। तो ये एक बिलियन डॉलर का जो लोन पास किया गया है, ये पास किया गया है वर्ल्ड Bank के द्वारा। और एक और बात याद रखिए, अभी अभी न्यू डेवलपमेंट Bank ने इमरजेंसी असिस्टेंस के तौर पे, आपातकालीन सहायता के तौर पे एक बिलियन डॉलर का लोन जो है वो भारत के लिए दिया है। नए गाइडलाइंस के अनुसार आरोग्य सेतु ऐप में जो डेटा है वो अधिकतम कितने समय तक ऐप में जमा रहेगा, उसमें रिटेन रहेगा? ये मैक्सिमम 180 दिनों तक उसमें जमा रहेगा। चूँकि प्राइवेसी कंसर्न है, इसके कारण से ये सिर्फ 180 दिनों तक ही उस आरोग्य सेतु ऐप में रिटेन रहेगा। कौन से मंत्रालय के द्वारा गोल प्रोग्राम शुरू किया गया है? इसमें जो है ट्राइबल जो जनजातीय जो लड़के हैं उन्हें ऑनलाइन ट्रेनिंग दिलाई जाएगी। ये फेसबुक के साथ मिलकर शुरू किया है। ये किया है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने। जो गोल प्रोग्राम है इसे शुरू किया है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने, जिसके मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है खूंटी, झारखंड। और इंडियन आर्चरी एसोसिएशन जो है इसका भी प्रेसिडेंट अर्जुन मुंडा को बनाया गया है। अर्जुन मुंडा जो है इन्हें ही अध्यक्ष बनाया गया है इंडियन आर्चरी एसोसिएशन का। भारत की computer emergency response team India, जिसे सर्ट इन भी कहते हैं, उसके हिसाब से यदि आप एक एंड्रॉयड यूजर हैं और अपने फ़ोन से मोबाइल बैंकिंग का यूज करते हैं तो कौन सा वायरस है जो आपको अफेक्ट कर सकता है? ये वायरस है इवेंट बोट। ये वायरस का नाम है इवेंट बोट। भारत की सरकार ने एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank के साथ 145 मिलियन डॉलर का एग्रीमेंट साइन किया है। जो ये जो 145 मिलियन डॉलर है ये किस राज्य की सिंचाई प्रणाली को विकसित करने एवं बाढ़ के प्रबंधन में उपयोग किया जाएगा? ये है वेस्ट बंगाल। पश्चिम बंगाल की सरकार को ये 145 मिलियन डॉलर दिया जाएगा ताकि वहाँ की सिंचाई प्रणाली को और विकसित किया जा सके और बाढ़ के जो प्रबंधन में और आगे कदम बढ़ाया जा सके। आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना। आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना के तहत गुजरात की सरकार अपने छोटे व्यापारियों को कितना लोन देगी? ये देगी एक लाख रुपया। एक लाख रुपया जो है छोटे व्यापारियों को दिया जाएगा आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना के तहत। ये लोन कोलेटरल फ्री लोन होगा, जिसमें कोई सिक्योरिटी या गारंटी नहीं रखनी है और तीन साल में वापस करना है, जिसमें मात्र दो परसेंट इंटरेस्ट पे दिया जाएगा। ये जो एक लाख रुपया का लोन है वो सिर्फ दो परसेंट इंटरेस्ट पे दिया जाएगा। भारत के कौन से मंत्रालय ने 400 करोड़ की DTIS स्कीम शुरू की है? डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम ये शुरू किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा, जिसके हमारे मंत्री हैं राजनाथ सिंह। ये शुरू किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा DTIS scheme. Ministry of HRD ने, जो कि ministry of human resource development है, इसके द्वारा कौन सा ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म बनाया गया है जिससे विद्यार्थियों को क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड किया जा सके? इस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? इसका नाम है Samarth ERP, Samarth enterprise resource planning. इसका नाम है समर्थ।
अभी अभी वुहान डायरी नाम की जो किताब लिखी गई है, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है फैंग फैंग के द्वारा। ये लिखी गई है फैंग फैंग के द्वारा, वुहान डायरी। सातवां landing craft utility M K four class जो कि इंडियन नेवी को मिला है पोर्ट ब्लेयर में, इसका नाम क्या है? इसका नाम है I N L C U L fifty seven, I N L C U L fifty seven. और इसको बनाया है Garden Reach Ship Builder and Engineer Limited ने, जी आर एस सी लिमिटेड। कौन सी कंट्री ने एम्फान नाम दिया साइक्लोन एम्फान के लिए? ये दिया थाईलैंड ने। इस एम्फान साइक्लोन के कारण भारत के जो दो राज्य हैं, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, काफ़ी प्रभावित हुए हैं और पश्चिम बंगाल में बहुत सारा नुकसान हुआ है। जम्मू कश्मीर Bank का एमडी यानी प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? जम्मू कश्मीर Bank का ये हैं जुबैर इकबाल। जुबैर इकबाल को जम्मू कश्मीर Bank का एमडी यानी कि प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। किस राज्य ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना शुरू की है? ये किया गया है छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा, राजीव गांधी किसान न्याय योजना। इसमें प्रत्येक किसान को गारंटी है कि दस हज़ार रुपया प्रति एकड़ दिया जाएगा, दस हज़ार रुपया प्रति एकड़। सरकार ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना यानी मछली पालन के लिए कितने रुपए खर्च करने की बात रखी है? सरकार ने बीस हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने की बात रखी है, बीस हज़ार करोड़ प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत। कौन सी कंपनी ने अभी-अभी जीफी को एक्वायर किया है? जीफी जो है एक लोकप्रिय वेबसाइट है जहां एनिमेटेड इमेज और जिफ बनाए जाते हैं और शेयर किए जाते हैं। ये किया है फेसबुक ने। फेसबुक ने 400 मिलियन डॉलर में जीफी को खरीद लिया है। और अभी-अभी फेसबुक ने वो 9.9% शेयर जो है रिलायंस डिजिटल में भी अक्वायर किया है। और फेसबुक जो है वी थिंक डिजिटल कैंपेन चलाया है। फेसबुक के द्वारा आई फॉर इंडिया कैंपेन भी चलाया गया है। फेसबुक ने प्रगति इनिशिएटिव शुरू किया है जिसमें वीमेन इंटरप्रेन्योरशिप के लिए उसको महिलाओं को आगे बढ़ाया जाएगा। अभी तक कितनी ऐसी भारत की मंडी है, मीन्स एग्रीकल्चर मार्केट है, जो कि electronic nation agriculture market e NAM से जुड़ चुकी है? ये टोटल एक हज़ार हो चुकी हैं। अब ये टोटल एक हज़ार हो चुकी हैं जो कि ये इलेक्ट्रॉनिक नेशन एग्रीकल्चर मार्केट से जुड़ चुकी हैं। कौन सी आईआईटी ने एक वेब पोर्टल बनाया है मूड ऑफ इंडिया? कौन सी आईआईटी ने एक वेब पोर्टल बनाया है मूड ऑफ इंडिया? ये बनाया है आईआईटी तिरुपति। ये बनाया है आईआईटी तिरुपति ने। निम्नलिखित में से किसने NMIS national migrant information system, जो कि एक ऑनलाइन डैशबोर्ड है, इसे बनाया है? ये बनाया गया है एनडीएमए के द्वारा, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के द्वारा।
नेपाल ने जो नया पॉलिटिकल मैप पब्लिश किया है, इसमें काला पानी को नेपाल ने अपना हिस्सा बताया है। ये काला पानी कहाँ है? ये है भारत के उत्तराखंड राज्य में। काला पानी उत्तराखंड में है और ये पिथौरागढ़ एरिया में आता है। और कुछ और बातें ध्यान रखिए, जैसे कि नेपाल ने काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को भी अपना एरिया बताया है, जो कि वास्तव में भारत में है। एफडीआई अब डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? अब इसे बढ़ाकर चौहत्तर प्रतिशत कर दिया गया है। उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर इसे अब चौहत्तर प्रतिशत कर दिया गया है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में। रिलायंस जियो ने अपना कितना प्रतिशत हिस्सा जनरल अटलांटिक को बेच दिया है? इन्होंने अपना एक दशमलव तीन चार प्रतिशत हिस्सा जो है जनरल अटलांटिक को बेच दिया है। और इसके पहले भी तीन डील हो चुके हैं रिलायंस जियो के, जो कि फेसबुक के साथ हो चुके हैं। 9.99 परसेंट स्टेक जो है इन्होंने फेसबुक को बेच दिया है। सिल्वर लेक के साथ हो चुके हैं, जिसमें कि 1.15 परसेंट स्टेक जो है सिल्वर लेक को बेच दिया गया है। और विस्टा इक्विटी फार्म को भी कुछ प्रतिशत हिस्सा जो है बेच दिया गया है। बेंजामिन नेतन्याहू फिर से इसराइल के प्रधानमंत्री बन गए हैं। ये कौन सी बार बने हैं फिर से? ये पांचवी बार बने हैं। बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं इसराइल के प्रधानमंत्री, ये पांचवी बार बने हैं। ये इनका फिफ्थ टर्म है। और इसराइल के पार्लियामेंट को नेसेट बोलते हैं। वहाँ के पार्लियामेंट को नेसेट कहा जाता है। बाल्टिक कंट्रीज ने ट्रैवल बबल बनाया है। ट्रैवल बबल मीन्स एक व्यक्ति पर्यटन के लिए इस बबल के अंदर जा सकता है, इससे बाहर वो पर्यटन नहीं कर सकता है। तीनों कंट्रीज बबल एरिया डिक्लेयर करते हैं, जो कि तीनों कंट्रीज हैं एस्टोनिया, लेटविया, लिथुआनिया। लेकिन प्रश्न ये है कि इनमें से कौन सा वो कंट्री है जो कि इस बबल एरिया में नहीं आता है? ये है अल्बेनिया। अल्बेनिया इससे बाहर है। मतलब ये है कि एस्टोनिया और लेटविया या फिर लेटविया और लिथुआनिया, इसमें के जो व्यक्ति हैं एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं, लेकिन ये इससे बाहर पर्यटन के लिए नहीं जा सकते हैं। चरण पादुका योजना, चरण पादुका योजना ये किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? ये शुरू की गई है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। इसमें उन मजदूरों को चप्पल, जूते इत्यादि प्रोवाइड किए जाएंगे जो कि नंगे पांव चल रहे हैं। और मध्य प्रदेश में चल रही बहुत सारी योजनाएं हैं जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए, जैसे कि जीवन शक्ति स्कीम, जीवन अमृत योजना, मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना और उनकी जो एक सबसे बड़ी स्कीम है संबल योजना, वो जो कि दोबारा से स्टार्ट की गई है शिवराज सिंह चौहान के मुख्यमंत्री बनने के बाद से। उज्ज मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट, उज्ज बहुउद्देशीय परियोजना ये बन रही है उज्ज नदी के ऊपर। ये उज्ज नदी इनमें से कौन सी नदी की मेन ट्रिब्यूटरीज है जो इसमें जाकर मिलती है? ये नदी है रावी नदी। उज्ज नदी जो है रावी नदी की मेन ट्रिब्यूटरीज है, इसलिए इसमें आकर मिलती है उज्ज नदी।
सरकार ने राज्यों की जो बोरोइंग लिमिट है पहले तीन परसेंट थी, अब उसे बढ़ाकर कितना कर दिया है? ये कर दिया है पाँच प्रतिशत। इसका मतलब है कि जो राज्य सरकार पहले अपने स्टेट जीडीपी का तीन परसेंट से ज़्यादा उधार नहीं ले सकते थे, वो अब अपने स्टेट जीडीपी का पाँच प्रतिशत तक उधार ले सकते हैं। कौन सा Bank है जो भारत में वीडियो केवाईसी अलाउ करने वाला भारत का पहला Bank बन गया है? ये है कोटक महिंद्रा Bank. ये कोटक महिंद्रा Bank है जिसने कि जो केवाईसी है वो वीडियो के माध्यम से अलाउ कर दिया है। कौन सा राज्य है जिसने अपना cyber security specific accelerator programme बनाया है, जिसका नाम रखा है हैक? हैक को बनाया है कर्नाटक ने, और हैक को जो लागू करेगा उसका नाम है CySEC, centre of excellence in cyber security. ये कर्नाटक का है। भारतीय डाक मुंबई ने एक स्पेशल पोस्टल कवर जारी किया है। ये किसको डेडिकेट किया है? ये किसको समर्पित है? ये समर्पित है माइग्रेंट वर्कर को, प्रवासी मजदूरों को समर्पित है ये स्पेशल पोस्टल कवर। और हाल ही में यूनाइटेड नेशनल पोस्टल एजेंसी और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक डाक टिकट जारी किया था जो कि स्मॉल पॉक्स के उन्मूलन के 40 वर्ष पूरे हुए थे, 40वीं वर्षगांठ जो इसकी पूरी हुई थी, इसके उपलक्ष्य में एक डाक टिकट जारी किया गया था स्मॉल पॉक्स के इरेडिकेशन में। इस कोरोना वायरस महामारी के दौरान आईसीसी कमेटी ने जो है बॉल को साइन करने के लिए या स्विंग कराने के लिए सलाइवा के यूज को बैन कर दिया है। इस पर सलाइवा यूज नहीं कर सकते। ये कमेटी किसकी रिकमेंडेशन थी? ये कमेटी के चेयरमैन कौन थे? ये कमेटी के चेयरमैन थे अनिल कुंबले। अनिल कुंबले के चेयरमैनशिप में कमेटी ने ये रिकमेंड किया है कि आप बॉल पे सलाइवा का यूज नहीं कर सकते हैं। किस कंट्री ने अभी-अभी स्पेस ऑपरेशंस स्क्वाड्रन लॉन्च किया है, जो कि एक स्पेस डिफेंस यूनिट है? ये इसलिए किया है कि वो अपने सैटेलाइट को मॉनिटर कर सके और सुरक्षित कर सके, ताकि कोई और देश जो है उसे डिस्ट्रॉय ना कर सके। ये बनाया गया है जापान के द्वारा। स्पेस ऑपरेशन स्क्वाड्रन ये बनाया है जापान ने। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने ऑनलाइन एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए कौन सा इनिशिएटिव लॉन्च किया है? इसका नाम है पीएम ई विद्या, पीएम ई विद्या। और अभी दीक्षा प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है, इसे जिसे बोलते हैं one nation one digital platform, one nation one digital platform Diksha. और मनोदर्पण इनिशिएटिव भी लॉन्च किया है। ये किया गया है ताकि बच्चों को, शिक्षकों को और उनके परिवारों को उनके मेंटल स्ट्रेस और इमोशनल सिचुएशन में साइकोलॉजिकल सपोर्ट यानी कि मनोवैज्ञानिक सहायता सहयोग दिया जा सके। मनोदर्पण इनिशिएटिव ये भी लॉन्च किया गया है। और एक national fundamental literacy and numeracy mission भी लॉन्च किया गया है, जिसमें कि ये इंश्योर किया जा सकेगा कि 2025 तक ग्रेड थर्ड के सभी बच्चों को संख्या का बेहतर ज्ञान हो सके और जो फंडामेंटल जो मूलभूत शिक्षण हैं वो उन्हें जरूर दिया जा सके।
कौन सा यूनियन टेरिटरी है जो कि कोरोना वायरस फ्री हो चुका है? ये है लद्दाख, जहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं आर के माथुर। लद्दाख ने अपने सारे एक्टिव केसेज में रिकवरी कर लिया है। भारत के कौन से मंत्रालय ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? नेशनल टेस्ट अभ्यास। नेशनल टेस्ट अभ्यास ये किया है मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी ने, ministry of human resource development ने। ये उन परीक्षाओं के लिए है जैसे कि नीट जेई, जिसे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है कंडक्ट करवाती है, उन परीक्षाओं के लिए लॉन्च किया गया है नेशनल टेस्ट अभ्यास। ये किताब किसने लिखी है जो अभी अभी पब्लिश हुई है, hop on my adventures on books trains and planes. ये लिखा है रस्किन बॉन्ड ने। रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी गई है हॉप ऑन। इसमें कुछ ऐसी भी और किताबें हैं इनकी रस्किन बॉन्ड की जो कि लोकप्रिय हैं, जैसे कि coming round the mountain, words from my window. कौन सी रेलवे जोन ने एक रोबोट बनाया है जिसका नाम है रेल बोट आरबॉट, जो हॉस्पिटल मैनेजमेंट फंक्शन में मदद करेगा? ये बनाया है साउथ सेंट्रल रेलवे ने, साउथ सेंट्रल रेलवे, जिसका हेडक्वार्टर है Secunderabad. Alexander Dalrymple award 2019, Alexander Dalrymple award 2019 किसने जीता है? ये जीता है वाइस एडमिरल विनय बधवार ने। वाइस एडमिरल विनय बधवार ने, जो कि भारत के एक अच्छे हाइड्रोग्राफर हैं। और एक और बात ध्यान रखिए, भारत का जो एक जहाज़ है आईएनएस जमुना, ये हाइड्रोग्राफिक सर्वे के लिए श्रीलंका गया था। आर्मी जो है वो लोगों को कितने सालों के लिए ट्रायल बेसिस पे ले जाने की योजना बना रहा है उनके टूर ऑफ ड्यूटी या एक शॉर्ट सर्विस के लिए। इससे लोगों को सेना को सर्व करने का मौका और सेना को जानने का एक बेहतर मौका मिल सकेगा। ये होगा तीन सालों के लिए, तीन सालों के लिए ले जाने की योजना बन रही है। इसमें आर्मी तीन सालों के टूर ऑफ ड्यूटी के लिए सिविलियंस को ले जाने की योजना बना रही है। कौन सी कंपनी ने अहमदाबाद बेस्ड कंपनी बाइट प्रोफेसी को खरीद लिया है? ये किया है एक्सेंचर ने। एक्सेंचर ने बाइट प्रोफेसी को खरीद लिया है। भारत में five star garbage free city का टैग किसे मिला है? ये टैग जो है छः शहरों को मिला है, इंदौर, सूरत, अंबिकापुर, राजकोट, नवी मुंबई और मैसूर। और यहाँ तीनों शहर हैं, इंदौर, सूरत और अंबिकापुर। तो हमारा उत्तर है ऑल ऑफ द एबव. कौन सी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सुकून इनिशिएटिव लॉन्च किया है? Sukoon COVID nineteen beat the stress. इससे कोविड नाइन्टीन का जो मानसिक तनाव है उसको दूर किया जा सकेगा। ये किया है जम्मू कश्मीर ने। जम्मू कश्मीर ने सुकून इनिशिएटिव लॉन्च किया है।
इंडियन स्टील एसोसिएशन का प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? इसके अध्यक्ष बने हैं दिलीप उम्मेन। दिलीप उम्मेन। हमारे हेल्थ मिनिस्टर जो हैं हर्षवर्धन, इन्होंने कौन से ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन के तौर पे अपना पद ग्रहण किया है? ये ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इन्हें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन को। दीदी व्हीकल सर्विस ये किस राज्य के कौन से जिले में शुरू की गई है? दीदी व्हीकल सर्विस ये मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में शुरू की गई है। मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में शुरू की गई है। और दीदी कैंटीन जो है वो झारखंड की सरकार की स्कीम है, जिसमें कि गरीबों को फ्री में खाना दिया जाता है। नाबार्ड के चेयरमैन कौन बने हैं? ये हैं चिंतला गोविंद रजुलू। चिंतला गोविंद रजुलू नाबार्ड के चेयरमैन और पहले थे हर्ष कुमार भानवाला। किसानों के लिए मी अन्नपूर्णा योजना किस राज्य ने शुरू की है? ये शुरू की गई है महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा, जहां के मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे और गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। वर्ल्ड Bank की नई वाइस प्रेसिडेंट और चीफ इकोनॉमिस्ट कौन बनी है? इनका नाम है कार्मन रेनहार्ट। वर्ल्ड Bank की जो है वाइस प्रेसिडेंट और चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है कार्मन रेनहार्ट। वर्ल्ड Bank का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी और प्रेसिडेंट है डेविड मैलपस। भारतीय Railway ने 12000 हॉर्स पावर का जो इंजन बनाया है, जिसे अब काम लेना शुरू कर दिया है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है वैग twelve B, W A G twelve B. और इसकी पहली जर्नी जो है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन यूपी से बरवाडी झारखंड तक थी। और इसे बनाया है मधेपुरा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री ने, एम ई एल, जिसके द्वारा ये बनाया गया है। एक ई कॉमर्स ऐप बनाई गई है ऑर्डर मी, ये किसके द्वारा लॉन्च की गई? ये किस ऑर्गेनाइजेशन की है? ये है पतंजलि की। ये पतंजलि की ऐप है ऑर्डर मी। फेसबुक ने एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म अपना बनाया है, इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है फेसबुक शॉप्स। फेसबुक की जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बनी है उसका नाम है फेसबुक शॉप्स। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना को कितने वर्षों के लिए एक्सटेंड किया है? इसे तीन वर्षों के लिए और आगे बढ़ा दिया गया है, जो कि मार्च 2023 तक अब ये चलेगी। मार्च 2020 से मार्च 2023 तक ये बढ़ा दी गई है। ये योजना 2017 में शुरू हुई थी। इसमें जो है सीनियर सिटीजन जो कि 60 वर्ष से ऊपर हैं वो पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिस पे वर्तमान में सात दशमलव चार प्रतिशत का इंटरेस्ट दिया जाएगा। और इसमें मैक्सिमम लिमिट है पंद्रह लाख। पंद्रह लाख से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं किया जा सकता इसमें। सरकार ने कौन से मंदिर के लाइट्स को पूरी तरह सोलराइज कर दिया है? अब ये पूरी तरह सोलर पे डिपेंड है। ये मंदिर है कोणार्क सन टेम्पल, कोणार्क सूर्य मंदिर उड़ीसा का जो है, इसमें जो सारे लाइट्स हैं वो अब पूरी तरह सोलर पे डिपेंड है।
तो ये था हमारा बेस्ट 300 सीरीज़ का पार्ट थ्री, यानी कि मई के तीसरे हफ्ते से important questions. Thanks for watching and thanks for your immense support. Keep supporting and keep watching Study Cloud. Have a great time.